Hello student, welcome to success coaching centre biology classes online. हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारह में सेल, ठीक है। हम लोग सेल का चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं, ठीक है। इसमें हम लोगों ने दो तीन लेक्चर ले भी लिया है। आज हम लोग बात करेंगे Eukaryotic cell पे। इसके पहले वाले लेक्चर पे हम लोग प्रोकैरियोटिक सेल देख चुके हैं। आज हम लोग बात करेंगे eukaryotic, Eukaryotic cell की, ठीक है। Eukaryotic cell, ठीक है। यहाँ पे समझने की कोशिश करें, यू का मतलब होता है ट्रू, ठीक है। यू का मतलब होता है ट्रू, पहले भी बता चुके हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कैरियोटिक, कैरियोटिक का मतलब होता है कैरियन, कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब क्या है कि वह कोशिका, वह कोशिका जिसमें True Nucleus पाया जाएगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, उसे हम लोग Eukaryotic cell या फिर सुविकसित कोशिका कहते हैं, ठीक है। हमको पता चला कि फाइनली Eukaryotic cell किसे कहेंगे या फिर ट्रू न्यूक्लियस वाले सेल को हम लोग Eukaryotic cell कहेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमको पता चला कि एक Eukaryotic cell क्या होती है, ठीक। अब Eukaryotic cell में, Eukaryotic cell में कौन-कौन से जीव आएंगे और कौन-कौन से जीव नहीं आएंगे, ठीक है। तो देखिए बात कर रहे हैं हम लोग, अगर देखें Eukaryotic cell के अंतर्गत कौन-कौन से जीव आएंगे, तो अगर हम लोग bacteria, mycoplasma, bacteria, mycoplasma, blue green algae, ठीक है, अगर हम लोग जीवाणु, नीली हरी शैवाल और माइकोप्लाज्मा को हटा दें, माइकोप्लाज्मा को हटा दें, साथ में आर्की बैक्टीरिया को भी हटा दें, ठीक है, इस तरीके से आर्की बैक्टीरिया भी बैक्टीरिया की एक कैटेगरी है। तो इस तरीके से अगर हम bacteria, mycoplasma, blue green algae को हटा दें तो इसके अलावा जो भी जीव होंगे उन सभी में Eukaryotic cell पाई जाती है। तो प्रश्न उठता है कि कौन-कौन से हैं भाई वो जीव, तो देखिए Eukaryotic cell में दो जीवों की कोशिकाएं आएंगी, एक होंगे प्लांट, ठीक है, जितने भी पादप होंगे सब की सब कोशिकाएं Eukaryotic cell होंगी, और जितने भी एनिमल होंगे, प्लांट्स और एनिमल्स की जो कोशिकाएं होंगी वो यूकैरियोटिक टाइप की होंगी, ठीक है। तो हमको पता चला Eukaryotic cell सभी पादपों एवं सभी जंतुओं में पाई जाती है, किंतु जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, नीली हरी शैवाल में Eukaryotic cell नहीं पाई जाती है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं आगे Eukaryotic cell. देखिए इसके पहले आप लोगों ने प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ा है, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल में क्या पढ़ा है कि जो उसमें न्यूक्लियस होता है वो इनकम्प्लीट होता है, इंसिपिएंट न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियोइड होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे True Nucleus है। मतलब क्या है, मतलब क्या है, मतलब ये है कि जो कोशिका झिल्ली है उसके बीच में सेंटर में, सेंटर में एक विकसित केंद्रक पाया जाएगा। मतलब विकसित केंद्रक का मतलब क्या है? विकसित केंद्रक का मतलब ये है कि जो भी केंद्रीय पदार्थ होगा, जो भी केंद्रीय पदार्थ होगा, चाहे गुणसूत्र हो, चाहे डीएनए हो, चाहे प्रोटीन हो, चाहे केंद्रक द्रव्य हो, सब एक झिल्ली के अंदर रहेगा, ठीक है। इस झिल्ली को हम लोग बोलेंगे केंद्रक झिल्ली या फिर बोलेंगे न्यूक्लियर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, इसे हम लोग बोलेंगे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। केंद्रक झिल्ली होगी और केंद्रक झिल्ली के अंदर केंद्रक द्रव्य होगा, ठीक है, केंद्रक द्रव्य होगा। उसके बाद इसी के अंदर इस तरीके से क्रोमोसोम होंगे, गुणसूत्र होंगे, यहीं पे केंद्रिका होगी, ठीक है, यहीं पे केंद्रिका होगी, इस तरीके से क्रोमोसोम, यहाँ पे हो जाएगा न्यूक्लियस। तो इस तरीके से कंप्लीट न्यूक्लियस है, कंप्लीट न्यूक्लियस है, ठीक है, मतलब Eukaryotic से देखिए इसके बारे में जो भी स्ट्रक्चर है वो आगे चल करके एक्सप्लेन में समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग एक Eukaryotic cell का, अ, पूरा का पूरा अध्ययन करेंगे इस टॉपिक पे, ठीक है। तो आगे की चीज़ें जो भी हैं वो आगे आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अभी मैं क्या कह रहा हूँ कि true cell, true nuclear cell या फिर ट्रू सत्य कोशिका, या फिर यहाँ पे कह सकते हैं कि सुविकसित कोशिका जो है उसके केंद्रीय भाग में, सेंटर में एक केंद्रक होगा, ठीक है, Eukaryotic cell में, ठीक है। अब ये जो केंद्रक है, केंद्रक के चारों तरफ केंद्रक झिल्ली हो सकती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो सकती है। उसके बाद इसके अंदर केंद्रीय पदार्थ होगा, न्यूक्लियोप्लाज्म होगा, गुणसूत्र होगा, न्यूक्लियोलस होगा, सॉरी यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस होगा, ठीक है, केंद्रिका होगी। अब इसके अंदर बहुत सारा मटेरियल भरा पड़ा होगा। इसके अलावा बाहर की ओर, इसके अलावा बाहर की ओर यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन के अंदर और केंद्रक के बाहर, ठीक है, कुछ विशेष membranous, membranous cell organelle, cell organelles पाए जाते हैं, cell organelles पाए जाते हैं, मतलब झिल्ली के बने कोशिकांग पाए जाते हैं। बोलेंगे सर कौन कौन से नाम है, तो देखिए यहाँ पे नंबर वन पे आ जाएगा। अगर हम लोग बात करें तो इसमें आएगा माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आ जाएगा, गोल्गी बॉडी आएगा, ठीक है, गोल्गी बॉडी आएगा, माइटोकॉन्ड्रिया आएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आएगा, गोल्गी बॉडी आ जाएगा, ठीक है, लाइसोसोम आ जाएगा। इस तरीके से बहुत सारे cell organelle यहाँ पे पाए जाते हैं सेल मेम्ब्रेन के अंदर, सेल मेम्ब्रेन के अंदर, ठीक है। अब अगर हम लोग ध्यान से देखें, अगर हम लोग ध्यान से देखें, क्या देखें, यहाँ पे अस्सी एस टाइप के राइबोसोम पाए जाएंगे, अस्सी एस टाइप के राइबोसोम पाए जाएंगे, ठीक है। एक बार फिर से फटाफट देख लीजिए, मैंने कहा Eukaryotic cell ऐसी कोशिका जिसमें सत्य केंद्रक पाया जाएगा, विकसित केंद्रक पाया जाएगा, और विकसित केंद्रक उसे कहेंगे जिसमें केंद्रीय पदार्थ एक केंद्रक झिल्ली के अंदर सीमित रहता हो, ठीक है, मतलब केंद्रक के चारों ओर केंद्रक झिल्ली होगी, उसके अंदर उसका केंद्रीय द्रव्य होगा, गुणसूत्र होगा, गुणसूत्र के अंदर क्या होगी, यहाँ पे केंद्रिका होगी, गुणसूत्र में डीएनए होगा और बहुत सारा यहाँ पे न्यूक्लियोप्लाज्म भरा होगा। केंद्रक के चारों तरफ कोशिका द्रव्य इस तरीके से फैला पड़ा हुआ होगा, कोशिका द्रव्य फैला पड़ा हुआ होगा और कोशिका द्रव्य में झिल्ली के बने बहुत सारे कोशिकांग पाए जाएंगे, जैसे mitochondria, endoplasmic reticulum, Golgi body, ribosome, lysosome, centrosome, बहुत सारे cell organelle इस तरीके से पाए जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा जो कोशिका होगी उसमें वैक्यूल्स होगी, ठीक है, उसमें वैक्यूल होगी। वैक्यूल का मतलब होता है रसधानी या फिर रिक्तिका, ठीक है। ये पादप कोशिका में भी पाई जाएगी, जंतु कोशिका में भी पाई जाएगी। बात अलग है कि छोटी और बड़ी हो, लेकिन ये पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों में पाई जाएगी, ठीक है। इस तरीके से हमको Eukaryotic cell का पता चला, Eukaryotic cell का पता चला, ठीक है। अब क्या देख रहे हैं, हमने एक आउटलाइन देखा Eukaryotic cell के बारे में, ठीक है। मैंने अभी यहाँ पे कोई अच्छा डायग्राम नहीं बनाया है, मैंने सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश की है कि जो Eukaryotic cell है उसमें True Nucleus होगा। True Nucleus मतलब कंप्लीट न्यूक्लियस, कंप्लीट न्यूक्लियस मतलब चारों तरफ सराउंडिंग होगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, बाउंड्री होगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का, उसके अंदर न्यूक्लियर मटेरियल जो भी केंद्रीय पदार्थ होंगे वो सीमित होंगे, अंदर की ओर केंद्रक द्रव्य होगा, फिर उसमें गुणसूत्र होगा, गुणसूत्र में डीएनए होगा, डीएनए में प्रोटीन लगा हुआ होगा, यहीं पे केंद्रिका पाई जाएगी, न्यूक्लियोलस पाया जाएगा, चारों तरफ इसके कोशिका द्रव्य भरा होगा। कोशिका द्रव्य में बहुत सारे पदार्थ होंगे जिनमें से कुछ विशेष आर्गन होंगे, कोशिकांग होंगे झिल्ली के बने, नाम लिखा हुआ है mitochondria, endoplasmic reticulum, Golgi body, ribosome, lysosome, plastid जिसे लवक कहते हैं, सेंट्रोसोम, तारक का अस्सी प्रकार के राइबोसोम पाए जाएंगे। इस तरीके से यहाँ पे स्ट्रक्चर है। अब आप क्या करेंगे, अब आप क्या करेंगे, आप प्रोकैरियोटिक सेल को देखिए और Eukaryotic cell को देखिए, ठीक है। फिर उसके बाद इन दोनों में कंपेयर कीजिए, अंतर निकालिए, ठीक है, अंतर निकालिए, डिफरेंस पैदा कीजिए और कम से कम छः से सात अंतर आप लोग लिख डालिए, ठीक है। इस तरीके से आपका प्रोकैरियोटिक सेल और Eukaryotic cell कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया, यहाँ पे वैक्यूल है प्रोकैरियोटिक सेल में, गैस वैक्यूल, बड़ी छोटी छोटी वैक्यूल्स पाई जाती हैं, लेकिन यहाँ पे बड़ी वैक्यूल्स पाई जाती हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने आउटलाइन देखा Eukaryotic cell का। अब हम लोग बात करेंगे एक Eukaryotic cell की एक्सप्लेन तरीके से।